नमस्कार दोस्तों, इस हफ्ते के स्टॉक टॉक वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, यूट्यूब मेंबर्स के मतों के आधार पे इस हफ्ते हम चर्चा करने जा रहे हैं L&T के बारे में। सबसे ज़्यादा वोट्स जो हैं L&T स्टॉक को मिले, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, बिना समय व्यर्थ किए आइए चलते हैं चार्ट्स के ऊपर और जानते हैं कि L&T का स्टॉक हमें इस समय क्या संकेत दे रहा है। दोस्तों, सबसे पहले प्राइस एक्शन पे देखना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे आप काफ़ी सारी रंग बिरंगी लाइनें देखेंगे, तो अभी आप केवल उसी लाइन के ऊपर फोकस करिए या उसी पॉइंट के ऊपर फोकस करिए जिसकी चर्चा मैं आपसे कर रहा हूँ। दोस्तों, आप देखेंगे कि यहाँ पे ये ब्लू कलर की लाइंस हैं। बेसिकली ये जो ब्लू कलर की लाइंस हैं ये इस पर्टिकुलर स्टॉक का लॉन्ग टर्म सपोर्ट या रेजिस्टेंस है। यहाँ पे दोस्तों कुछ दर्शक मुझसे पूछते हैं कि ये लॉन्ग टर्म सपोर्ट या रेजिस्टेंस हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, तो इसके बारे में मैंने विस्तार से चर्चा अपने प्राइस एक्शन वाली सीरीज़ के अंदर की हुई है। सात पार्ट्स की एक सीरीज़ है, वीडियो सीरीज़ है प्राइस एक्शन के ऊपर, वहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। लेकिन समरी के तौर पे जिस भी पॉइंट के ऊपर स्टॉक तीन बार या उससे ज़्यादा जो है सपोर्ट लेता है या वो लेवल जो है रेजिस्टेंस का काम करता है सप्लाई डिमांड के हिसाब से, तो वहाँ पे वो जो है उस पर्टिकुलर लाइन या वो पर्टिकुलर लेवल जो है उस पर्टिकुलर स्टॉक का सपोर्ट या रेजिस्टेंस बन जाता है। तो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये स्टॉक जो है इन सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स को काफ़ी अच्छे से फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे एक जो सपोर्ट पॉइंट है दोस्तों साढ़े आठ सौ के आसपास है। ये स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल के नज़दीक आया, यहाँ पे इसने इसको टेस्ट किया लेकिन वापस ऊपर की तरफ चला गया। दोस्तों अगला रेजिस्टेंस इसको देखने को मिला 975 के आसपास। अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली इसका अगला जो रेजिस्टेंस पॉइंट होगा या जिसको कह लीजिए सप्लाई पॉइंट होगा वो 1180 के आसपास होगा। दोस्तों लेवल्स जो हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, आप पुराने जो स्टॉक टॉक वीडियोस हैं वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। तो जैसे यहाँ एग्जांपल के तौर पे जो आपका मैंने अभी आपको लेवल बताया 975 के आसपास, आप देख सकते हैं कि इसने यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस देखने को मिला एक बार, दो बार, तीन बार, चौथी बार फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिला और ये स्टॉक इस लेवल को नहीं तोड़ पाया। दोस्तों खास तौर पे वो स्टॉक्स जो चैनल के अंदर ट्रेड करते हैं उनके अंदर मैं हमेशा से आपको कहता हूँ कि ट्रेड करना काफ़ी आसान होता है, क्योंकि जो ट्रेडर्स होते हैं या निवेशक होते हैं उनकी स्ट्रेटेजी बहुत सिंपल होती है। अगर एक स्टॉक एक पर्टिकुलर चैनल को फॉलो कर रहा है तो बेसिकली जो उसका सपोर्ट पॉइंट है वहाँ पे बाय किया जाता है और रेजिस्टेंस पॉइंट के ऊपर सेल कर दिया जाता है अगर वहाँ पे कोई ब्रेकआउट ना हो। तो ये स्ट्रेटेजी अच्छे से काम करती है। इसके अलावा दोस्तों ये ऑरेंज कलर की आप लाइंस देखेंगे तो ये स्टॉक जो है ये एक अपवर्ड मूविंग चैनल के अंदर भी ट्रेड कर रहा है। तो मैं यहाँ प्लॉट करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये जो स्टॉक है इस पर्टिकुलर चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है और ये चैनल जो है अपवर्ड पॉइंटिंग है। तो बेसिकली ये हमें सीधा साधा संकेत देता है कि स्टॉक का जो ट्रेंड है वो एक जिसको कह लीजिए कि पॉजिटिव साइड पे है, स्ट्रेंथ की तरफ है, बुलिश ट्रेंड है। तो यहाँ पे ऐसा एग्जैक्टली ये नहीं होता कि स्टॉक बिल्कुल उसके रेजिस्टेंस पॉइंट तक आएगा, लेकिन यहाँ पे हम केवल एक ट्रेंड फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो ये जो ऑरेंज कलर है की लाइंस हैं ये ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होंगी, ये केवल एक ट्रेंड के लिए कि ट्रेंड किस तरफ है इस पर्टिकुलर स्टॉक का। लेकिन ऑब्वियसली जो ब्लू कलर का चैनल है उसके अंदर ये स्टॉक सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉलो कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे एक लेवल को अगर स्टॉक तोड़ता है तो अगले लेवल तक वो तभी जाता है जब यहाँ पे कोई ब्रेकआउट हो, और ब्रेकआउट जो है वो वॉल्यूम सपोर्टेड होना चाहिए। बिना वॉल्यूम की सपोर्ट के कोई भी स्टॉक जो है वो ऊपर की तरफ नहीं जा सकता। दोस्तों यहाँ पे आपको एक पिंक कलर की लाइन भी दिख रही होगी, तो बेसिकली ये इसका एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट पॉइंट रहता है। तो अगर मैं इस चार्ट को थोड़ा सा और लंबे टाइम फ्रेम के ऊपर आपको दिखाऊं तो आप यहाँ देख पाएंगे कि ये जो आपकी पिंक कलर की लाइन है, तो ये जो पिंक कलर की लाइन है, सॉरी मैंने शायद इसको गलत बताया, लेकिन यहाँ पे ये जो पिंक कलर की लाइन है ये आपके लिए एक सपोर्ट का काम करती है लॉन्ग टर्म के टाइम फ्रेम के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिछले आठ साल का यहाँ पे चार्ट आपको दिख रहा है, तो ये जो है ये इसके लिए एक सपोर्ट का काम है। तो दोस्तों जब तक इसको ब्रेक नहीं किया जाता और स्टॉक वॉल्यूम की सहायता से नीचे नहीं आता, स्टॉक जो है वो एक अप ट्रेंड में ही माना जाता है आपके प्राइस एक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे हमने देखा कि ऑरेंज कलर का एक चैनल है जो कि एक शॉर्ट टर्म का चैनल है, और हमारी यहाँ पे एक पिंक कलर की लाइन है जो कि एक लंबी अवधि के ऊपर हम देख सकते हैं कि इस लाइन के नज़दीक आके स्टॉक जो है सपोर्ट लेता है। यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरी बार इसके काफ़ी नज़दीक आया, चौथी बार यहाँ पे फिर देख सकते हैं, पांचवी बार फिर इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर टच करके स्टॉक जो है ऊपर की तरफ चला गया। तो दोस्तों यहाँ पे हमें छोटी अवधि और लंबी अवधि दोनों के ऊपर देखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे लंबी अवधि के ऊपर जैसा कि मैंने आपको कहा कि अगर ये पिंक कलर की जो लाइन है इसको अगर ब्रेक कर दिया जाता है वॉल्यूम के साथ, तो स्टॉक जो है वो एक डाउन ट्रेंड के अंदर चला जाएगा। अब दोस्तों चलते हैं हम अपने अगले चार्ट के ऊपर। यहाँ पे हमने वीकली चार्ट ओपन किया हुआ है, तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं वो वीकली चार्ट को देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें जो है ये स्टॉक दिखाई दे रहा है वीकली चार्ट के ऊपर। इसकी भी मैंने एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट लाइन जो है ड्रॉ की हुई है। करंटली ये स्टॉक जो है इसके थोड़ा सा नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे बेसिकली इसका एक क्रूशियल लेवल है 970 980 के पास। वीकली चार्ट के ऊपर भी आपको यही लेवल यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा।
तो यहाँ पे ये इस लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब वीकली चार्ट के ऊपर ये स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में जा सकता है, लेकिन इसको बार बार टेस्ट किया जा रहा है, इस लेवल को एक बार दो बार टेस्ट किया, तो अभी हम कह नहीं सकते कि ये लेवल टूट चुका है। वॉल्यूम के ऊपर भी हम देखेंगे तो वॉल्यूम प्रोफाइल इस चीज़ को कंफर्म करता है कि ये लेवल जो है वॉल्यूम के साथ नहीं टूटा। जब तक वॉल्यूम के साथ लेवल नहीं टूटता वहाँ पे हम ये कंक्लूड नहीं कर सकते कि ये जो स्टॉक है एक डाउन ट्रेंड में चला गया। लेकिन हमें यहाँ पे कॉशियस होने की ज़रूरत है क्योंकि ये स्टॉक जो है अपनी एक लॉन्ग टर्म जो सपोर्ट लाइन है उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो जैसे कि मैंने अभी वॉल्यूम प्रोफाइल के बारे में चर्चा करी, तो पहले हम वॉल्यूम प्रोफाइल को भी देख लेते हैं। तो अगर आप छोटी अवधि के ऊपर देखेंगे, जब ये करेक्शन हुई बहुत बड़ी, उसके बाद आप देखेंगे तो आप यहाँ पे पाएंगे कि ये जो इसका लेवल है 940 950 के पास, यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा वॉल्यूम दिखाई दे रही है। और ये स्टॉक जो है एक पर्टिकुलर, जिसको कह लीजिए यहाँ पे एक चैनल टाइप बनाता है जहाँ पे वॉल्यूम्स हमें ज़्यादा देखने को मिलती हैं। अब दोस्तों ये एक्यूमुलेशन फेज़ है या डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ है, वो तो हमें जो हम डिलीवरी परसेंटेज का एनालिसिस करते हैं उसकी सहायता से ही पता चलेगा, क्योंकि अगर बड़े प्लेयर्स इस स्टॉक में एक्टिव नहीं है, वो बाय नहीं कर रहे, तो डेफिनेटली ये जो है एक डिस्ट्रीब्यूशन स्टेज हो सकती है। लेकिन अगर बड़े प्लेयर्स डिलीवरी बेस बाइंग कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये जो है ये एक डिस्ट्रीब्यूशन स्टेज हो सकती है। अगर बड़े प्लेयर्स एक्यूमुलेट कर रहे हैं डिलीवरी के साथ तो वो एक्यूमुलेशन स्टेज भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पे स्टॉक आप देखेंगे कि जब भी इस पर्टिकुलर जोन के ऊपर या नीचे जाता है, जो 950 के आसपास का लेवल है, वहाँ पे वॉल्यूम्स जो हैं एकदम ड्रास्टिकली ड्रॉप हो जाती हैं। इसका मतलब जो भी मूव होता है वो जो है वॉल्यूम सपोर्टेड नहीं होता। वैसा ही कुछ जब स्टॉक नीचे आता है तब वहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि वहाँ पे भी वॉल्यूम ड्रॉप हो जाते हैं। तो बेसिकली ये एक ग्रेविटी पॉइंट है, एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। 950 के आसपास का जो लेवल है वो इस स्टॉक के लिए एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। तो ये जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, स्टॉक ऊपर जाता है, वॉल्यूम नहीं होती, वापस नीचे आ जाता है, नीचे जाता है, फिर वॉल्यूम नहीं होती, वापस ऊपर आ जाता है। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पे 950 के आसपास हमें जो ये वॉल्यूम देखने को मिल रही है, तो ये एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन में से एक सिनेरियो हो सकता है। वो सिनेरियो क्या है वो हम डिलीवरी परसेंटेज का एनालिसिस या जो हमारे बाकी के एनालिसिस हैं उनकी सहायता से हम यहाँ पे पता लगा सकते हैं। तो इस समय जो है 950 के आसपास बड़े प्लेयर्स यहाँ पे हमें एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक्यूमुलेशन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, वो हमें थोड़ी देर में जो है पता चल जाएगा, लेकिन आप ये एनालिसिस खुद भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और पॉइंट यहाँ दिखाना चाहूँगा कि अगर आप लंबी अवधि के ऊपर देखें पिछले तीन साल, तो यहाँ जो 1300 के आसपास है ये हमें एक साफ तौर पे डिस्ट्रीब्यूशन स्टेज दिखाई दे रही है, एक डिस्ट्रीब्यूशन फेज हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि स्टॉक जब भी इसके ऊपर जाता है वहाँ वॉल्यूम नहीं होती और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी तेज़ी से नीचे की तरफ आ गया। तो अगर हम लंबी अवधि के ऊपर देखें तो ऑब्वियसली यहाँ पे हमें ये जो 950 के आसपास एक एक्यूमुलेशन स्टेज दिखाई दे रही है। लेकिन दोस्तों एक्यूमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो मल्टी स्टेज एक्टिविटी भी हो सकती है, क्योंकि ये जो फॉल था ये एकदम सडन फॉल था और एक शार्प फॉल था। तो हो सकता है कि कुछ बड़े प्लेयर्स को यहाँ पे जो है निकलने का मौका ना मिला हो, तो वो इस लेवल के ऊपर जब ये स्टॉक जो है स्टेबलाइज हो गया तो यहाँ पे वो अपना एग्जिट कर रहे हो। तो ये मल्टीपल सिनेरियोज हैं, मैं यहाँ पे कुछ कंक्लूड करने की कोशिश नहीं कर रहा, लेकिन आपके लिए ये सब बातें जानना ज़रूरी है। अब दोस्तों हम चलते हैं अगले सेटअप के ऊपर। ये जो स्टॉक है ये 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को काफ़ी अच्छे से फॉलो करता है। आप यहाँ देख पाएंगे कि ये जो है ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम भी करती है, सपोर्ट का काम भी करती थी पास्ट में। तो लंबी अवधि के टाइम फ्रेम के ऊपर 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये स्टॉक इसके नज़दीक आने के बाद एक करेक्शन दिखाता है। यहाँ पे क्योंकि ये लाइन अभी हमें थोड़ा ऊपर दिखाई दे रही है क्योंकि हम आज की डेट में देख रहे हैं, लेकिन जब हम इसको अगस्त के महीने में देखते हैं तो ये लाइन जो है इसके काफ़ी नज़दीक थी इस लेवल के, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया। तो जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि कोई भी stock 200 period exponential moving average के अगर नीचे ट्रेड कर रहा होता है तो लंबी अवधि के निवेश के हिसाब से वो एक सही समय नहीं होता। हमें हमेशा तभी निवेश करना चाहिए जब वो स्टॉक 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को वॉल्यूम के साथ ब्रेक करके निकल जाए। तो अभी ये जो नंबर है ये 998 है, 1000 के आसपास है। 1000 का यहाँ पे काफ़ी रेलेवेंस है, वो आपको थोड़ी देर में पता लग जाएगा। तो अभी लंबी अवधि के निवेश के लिए एक्सपर्ट्स के हिसाब से 200 पीरियड के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे जो है एक अच्छा मौका नहीं माना जाता। स्टॉक को 200 पीरियड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर जाने देना चाहिए। दोस्तों अब हम चलते हैं ऑप्शन चेन के ऊपर। तो ऑप्शन चेन पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक खास बात आप देखेंगे कि कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स दोनों ही अपनी पोजीशंस को क्लोज कर रहे हैं। मतलब दोनों ही इस समय एक असमंजस की स्थिति में है कि स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। लेकिन हम यहाँ पे स्ट्रेंथ देखते हैं कि स्ट्रेंथ किसकी ज़्यादा है। तो कॉल राइटर्स की जो क्लोजिंग करने की स्ट्रेंथ है वो हमें यहाँ ज़्यादा दिखाई दे रही है पुट राइटर्स के मुकाबले। तो बेसिकली ये एक थोड़ा सा शॉर्ट टर्म के हिसाब से बुलिश संकेत होता है। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट जो ये पर्टिकुलर स्टॉक है इसका मैक्स पेन पॉइंट इस समय 1000 के ऊपर है। तो हो सकता है कि शॉर्ट टर्म के अंदर ये स्टॉक इस लेवल को इस एक्सपायरी के अंदर टेस्ट करे, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन चेन हमें दिखाई दे रही है या जो पूरा सेटअप हमें दिखाई दे रहा है वो हमें यही बता रहा है कि जो स्ट्रेंथ है वो इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन स्पेक्यूलेटिव मूव्स को फॉलो किया जाता है। हमने भारती एयरटेल का जो स्टॉक टॉक एनालिसिस किया था, तो हमने भारती एयरटेल के स्टॉक टॉक एनालिसिस में देखा था उस समय वो स्टॉक 430 के आसपास ट्रेड कर रहा था और हमारा जो 500 के आसपास हमें जो है मैक्स पेन पॉइंट दिख रहा था, तो वो स्टॉक 482 के आसपास गया और वहाँ से रिवर्स हो गया। तो दोस्तों स्पेक्यूलेटिव मूव्स होते हैं, चाहे आप एग्री करें डिसएग्री करें, आप उसको माने या ना माने, लेकिन यहाँ पे जो मैक्स पेन पॉइंट है खास तौर पे स्टॉक्स के अंदर ज़रूर फॉलो होते हैं, क्योंकि वहाँ पे स्पेक्यूलेटिव एक्टिविटीज़ जो हैं वो काफ़ी रिलायबल होती हैं इंडेक्स के मुकाबले, जहाँ पे बड़े प्लेयर्स अपनी पोजीशन बहुत फ्रीक्वेंटली चेंज करते रहते हैं। तो यहाँ पे मैक्स पेन पॉइंट का ध्यान रखिए, एक छोटी अवधि के अंदर एक स्पेक्यूलेटिव मूव हो सकता है। मैं कह रहा हूँ हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा ज़रूर होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आपके बाकी फंडामेंटल्स या बाकी टेक्निकल्स जो हैं वो अगर वीक हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे उस मूव के ना होने की भी संभावना बनी रहती है। अब दोस्तों हम चलते हैं अपने डिलीवरी वाले जो एनालिसिस के ऊपर, जो डिलीवरी परसेंटेज का हम एनालिसिस करते हैं, तो इसको मैंने अपनी शीट के अंदर जो है कॉपी किया हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे खास बात यह है कि जो नंबर ऑफ ट्रेड्स हैं वो कम होते जा रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं थ्री डेज़ की जो एवरेज है काफ़ी ज़्यादा कम है। प्राइस जो है दोस्तों वो एक स्टेगनेंट है, एक फ्लैट है प्राइस। यहाँ पे आपका टर्नओवर भी जो है वो कम होता जा रहा है, आपकी डिलीवरी परसेंटेज जो है वो काफ़ी कम है। मतलब जो नॉर्मली निवेश के लिए जिन स्टॉक्स को हम देखते हैं उसके अंदर ये जो परसेंटेज है मैं हमेशा 50 या 60% के ऊपर मान के चलता हूँ। तो यहाँ पे एक स्पेक्यूलेटिव एक्टिविटी हमें दिखाई दे रही है और बड़े प्लेयर्स जो हैं वो एक्टिव नहीं है। T Q by N T जो रेशो है ये हमें कम होती हुई दिखाई दे रही है। अगर आप आठ पाँच तीन देखेंगे तो यहाँ पे हमें थोड़ी वो इंक्रीज होती हुई दिखाई दे रही है। तो हमें यहाँ पे एक स्पेक्यूलेटिव एक्टिविटी दिखाई दे रही है और ये जो बाइंग है या जो भी बाइंग हो रही है वो हमें डिलीवरी से सपोर्टेड नहीं दिखाई दे रही। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि पाँच दिन का जो एवरेज है वो 28% है डिलीवरी परसेंट। तो दोस्तों कोई भी स्टॉक अगर आप एक लंबी अवधि के निवेश के लिए देखते हैं तो वहाँ पे उसके अंदर बड़े प्लेयर्स एक्टिव होने चाहिए, डिलीवरी परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए, T Q by N T ratio जो है वो हाई होना चाहिए, इंक्रीज होता हुआ हमें दिखाई दे, तो तभी हम वहाँ पे बड़े प्लेयर्स की एक्टिविटी को देख सकते हैं, जो कि अभी हमें इस समय L&T के अंदर नहीं दिखाई दे रही। अब दोस्तों यहाँ पे कोरिलेशन की बात करें तो इस पर्टिकुलर स्टॉक का निफ्टी के साथ कोई भी कोरिलेशन नहीं है। तो अगर आप इस स्टॉक के अंदर ट्रेड करना चाहें, निवेश करना चाहें, तो ऑब्वियसली जिन स्टॉक्स का कोई भी कोरिलेशन नहीं होता वो स्टॉक्स अच्छे माने जाते हैं, खास तौर पे तब जब आप कॉन्फिडेंट ना हो इंडेक्स की मूवमेंट को लेके। लेकिन अगर आप इंडेक्स की मूवमेंट को लेके कॉन्फिडेंट हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे ऐसे स्टॉक्स के अंदर आप ट्रेड या निवेश करिए जिनका स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है इंडेक्स या निफ्टी के साथ। अब दोस्तों यहाँ पे हम चलते हैं सेक्टर एनालिसिस के ऊपर। तो ये जो स्टॉक है ये निफ्टी इंफ्रा का पार्ट है, निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट है। तो यहाँ पे निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर में मनी फ्लो के लिए हम इस पर्टिकुलर टेबल को देखते हैं जो कि अक्टूबर एंड का है। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हमें कोई मनी फ्लो नहीं दिखाई दे रहा, तो इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है, बेस्ट सेक्टर्स करके उस वीडियो का नाम है। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है कि कौन से सेक्टर्स के अंदर पैसा आ रहा है, कौन से सेक्टर से पैसा निकल रहा है। तो यहाँ पे हमें सिक्स मंथ्स के ऊपर आप देखेंगे कि रिटर्न इसका पॉजिटिव है इस सेक्टर का। लेकिन दोस्तों हमेशा कंपैरिजन के लिए निफ्टी फिफ्टी का जो मीडियन रिटर्न होता है या निफ्टी फिफ्टी का जो रिटर्न है उसके साथ हम कंपेयर करते हैं तो उसके मुकाबले ये जो सेक्टर है ये हमें अंडर परफॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। और दोस्तों मनी फ्लो के लिए जो है आपका वन मंथ का रिटर्न जो है वो थ्री मंथ से ज़्यादा होना चाहिए, थ्री का रिटर्न सिक्स से ज़्यादा होना चाहिए और सिक्स का रिटर्न जो है वो वन ईयर से ज़्यादा होना चाहिए, तो तभी हम कह सकते हैं। और दोस्तों ये जो है यहाँ पे अगर पैसा आना शुरू हुआ है तो डेफिनेटली तो पहले वन मंथ का रिटर्न थ्री से ज़्यादा होगा, फिर थ्री का सिक्स से ज़्यादा होगा, सिक्स का फिर वन ईयर से ज़्यादा होगा। तो दोस्तों ये एक साइक्लिक जो है प्रोसेस होती है, इसको अगर आप समझना चाहते हैं तो आप वीडियो देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने विस्तार से इस पर्टिकुलर पॉइंट की चर्चा की हुई है। अब दोस्तों सेक्टर के विदिन देखा जाए तो ये जो स्टॉक है अगर आप ईयरली रिटर्न देखेंगे तो ये अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक है। यहाँ पे इसका ईयरली रिटर्न जो है थर्टी थ्री परसेंट माइनस है, लेकिन दोस्तों थर्टी डेज के टाइम फ्रेम के ऊपर ये अच्छा परफॉर्म कर रहा है। मैं इस पर्टिकुलर इंडेक्स की बात कर रहा हूँ, तो इस पर्टिकुलर इंडेक्स का जो वन ईयर रिटर्न है वो माइनस थ्री परसेंट है, लेकिन इस स्टॉक का रिटर्न माइनस थर्टी थ्री परसेंट है। वन मंथ का रिटर्न जो है इस पर्टिकुलर इंडेक्स का थ्री परसेंट है, थ्री परसेंट के आसपास है, जबकि इस स्टॉक का रिटर्न इससे ऑलमोस्ट डबल है, सिक्स परसेंट के आसपास। तो विद इन सेक्टर जो है छोटी अवधि के ऊपर ये स्टॉक थोड़ा ठीक ठाक परफॉर्म कर रहा है, लेकिन लंबी अवधि के ऊपर ये अंडर परफॉर्म कर रहा है।
और स्पेकुलेटिव मूव के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। तो दोस्तों अगर आपने ये पूरा वीडियो देखा है तो आपको पूरा क्लियर हो गया होगा कि स्टॉक का क्या व्यू है। मैं समरी नहीं बताता क्योंकि यहाँ पे हम कोई टिप्स नहीं देते, रिकमेंडेशन नहीं देते, क्योंकि कुछ लोग जो है केवल लास्ट का समरी वाला पार्ट सुन लेंगे कि बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है। लेकिन अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपको क्लियर हो गया होगा कि इस स्टॉक में क्या हो रहा है। तो लर्निंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो के नीचे लाइक को ज़रूर दबाइएगा। आने वाले समय में भी अगर आप इसी तरह जानकारी से भरपूर और ज्ञानवर्धक वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करिए। Subscribe के ऑप्शन आपको अपनी स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी। नीचे दिखाए गए लाल रंग के Subscribe बटन को भी आप दबा सकते हैं। उसके साथ दिखाए गए बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपको अपनी ऐप या ईमेल के ऊपर मिल जाए। दोस्तों ये वीडियो मैंने सिर्फ एक एजुकेशन, लर्निंग और इन्फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक में या एल एंड टी में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह ज़रूर ले लें। केवल उन्हीं की सलाह के ऊपर किसी तरह की निवेश या ट्रेड का निर्णय लें। तो दोस्तों इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव था कि एनालिसिस किस तरीके से किया जाता है, किस तरीके से चीज़ों को देखा जाता है 360 डिग्री टाइम फ्रेम के ऊपर या 360 डिग्री फ्रेमवर्क के ऊपर, लंबी अवधि के दौरान, छोटी अवधि के दौरान किस तरीके से चीज़ों को देख के कंक्लूड किया जाता है, चार्ट्स को देख के कंक्लूड किया जाता है। तो मेरा ऑब्जेक्टिव सिर्फ एक प्रैक्टिकल लर्निंग देना है आपको, ना कि ये सलाह देना कि आप इसमें बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए फिर से बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई लर्निंग के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।